नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, इंडिया और वेस्टइंडीज का जो पहला मैच हुआ था उसमें अनएक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर ने काफ़ी सारे लोगों का दिमाग हिला दिया था और कुछ ऐसा ही आप लोगों ने हमारे साथ लाइक और कमेंट वाले सेक्शन में किया था। जैसा मैंने आप लोगों से कहा था कि ढाई हज़ार लाइक अगर आप लोग कंप्लीट करते हो तो पुनीत सुपरस्टार जैसी वीडियो की स्टार्टिंग की जाएगी। तो इस तरह मुंह करके कर दूं क्या या <laughs> चलिए दोस्तों, ये तो पार्ट ऑफ जॉब था, लेकिन अब बात करते हैं इस मैच के बारे में। और इंडिया और वेस्टइंडीज के इस वाले मैच के अंदर ऑलमोस्ट आपको सिमिलर देखने नहीं मिलेगा जैसे आपने पिछले मैच के अंदर देखा था। बैटिंग ऑर्डर में फिर से चेंज होगा। इंडिया की तरफ से आपको दोबारा से वही पुराना बैटिंग ऑर्डर देखने मिल सकता है, स्पेशली अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो। और दूसरी चीज़ ये कि अगर वेस्टइंडीज पहले बैटिंग करते हुए बड़ा स्कोर बना देती है तो। तो इन दोनों कंडीशन में आपको वही पुराना बैटिंग ऑर्डर देखने मिल जाएगा। बाकी क्या कुछ पॉसिबल है वो हम इस वीडियो के अंदर बात कर लेते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और इस वाली वीडियो के अंदर अगर आप लोग 4000 लाइक्स को कंप्लीट करते हैं तो ग्रैंड लीग की जो टीम्स हैं मैं आपको शेयर करूंगा Instagram पे। तो जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वहां भी ज्वाइन कर लेना। और जैसे ही 4000 लाइक्स कंप्लीट होते हैं आपको ग्रैंड लीग की टीम्स Instagram पर मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों Telegram पे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो हमारा फाइनल अपडेट है वो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड करता हूं, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आप जाइए, जाकर Telegram पे ज्वाइन कर लीजिए, या फिर ये जो क्यूआर कोड आपको दिख रहा है आप इसको स्कैन करके भी हमें Telegram पे ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों वेन्यू के बारे में। एक बार फिर से जो ये मैच होगा Kennington Oval Bridgetown Barbados में होने वाला है। इस मैदान के ऊपर टोटल जो मैचेस खेले गए हैं वो है 44, जिनमें से 25 बार चेस करने वाली टीम ने मैच को विन किया। पिछला मैच भी चेस करने वाली टीम ने ही जीता है। पहले बैटिंग करते हुए आपने देखा था कि वेस्ट इंडीज का क्या हाल हुआ था। अब अगर मैं आपको पिच रिपोर्ट के बारे में बताऊं तो दोस्तों लास्ट मैच का जो विकेट था वो बहुत ज़्यादा ड्राई था, और अगर उसी विकेट का दोबारा से इस्तेमाल होना है, जो कि नंबर पिच नंबर नंबर तीन था, पिच नंबर तीन अगर दोबारा से इस्तेमाल होता है तो ये मान लीजिएगा कि आपको सेम, बिल्कुल सेम परफॉर्मेंस दोबारा से देखने मिल जाएगा, क्योंकि जो विकेट था वो बहुत ज़्यादा ड्राई था। और ये जो चीज़ है मैंने आपको Telegram पर भी बता दिया था, तो जो लोग Telegram पर हैं उनको बेनिफिट मिलता है इस चीज़ का। मैंने वहाँ क्लियर कह दिया था कि रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव को कैप्टन वाइस कैप्टन करो, ये आपको बेनिफिट देंगे। अब अगर सेम विकेट इस्तेमाल होता है तो फिर से वही दोनों प्लेयर आपके लिए ज़रूरी हो जाते हैं। अब बात करें अगर दोस्तों लास्ट मैच की, तो शे होप नंबर चार पर बैटिंग करते हुए 43 का स्कोर किया। ईशान किशन ओपन करने आए थे, इन्होंने 50 किया था। यहाँ पे काइले मेयर्स का शतक था।
नंबर चार के टॉम लेथम, यहाँ पे शेमरा ब्रूक्स नंबर तीन बैटिंग कर रहे थे। नंबर तीन के प्लेयर केन विलियमसन ने स्कोर किया। यहाँ पे ओपन करने आए फिन एलन ने स्कोर किया और यहाँ पे यानिक ने स्कोर किया था। मैक्सिमम मैचेस में हुआ क्या है कि टॉप ऑर्डर ने अच्छा स्कोर किया। इसके पीछे का एक और रीजन है कि दोस्तों यहाँ का जो विकेट है वो ड्राई सरफेस होने की वजह से जैसे जैसे मैच आगे बढ़ा है विकेट और ख़राब हुआ है और स्टार्टिंग में जो रन हमें देखने मिले हैं वही रन टीम की तरफ से हाईएस्ट स्कोरर बने हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आप किसी बल्लेबाज को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हैं तो वो टॉप ऑर्डर का हो तो ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि वहीं से आपको स्कोर मिलने के चांसेस ज़्यादा है। और जिस तरह का विकेट लास्ट मैच का था, एक बार फिर से आपको स्पिनर्स का डोमिनेशन देखने मिल जाएगा। अब दोस्तों लास्ट जो मैच हुआ था उसमें अथानजे ने 22 का स्कोर किया। इस बंदे ने दोस्तों बहुत ज़्यादा इंप्रेस किया है, बहुत बढ़िया बैटिंग की थी। शे होप ने 43 का स्कोर किया था और गुदाकेश मोटी ने निकाले थे दो विकेट। तो दूसरी तरफ ईशान किशन जो कि ओपन करने के लिए आ गए थे, तो इन्होंने 52 का स्कोर किया। रविंद्र जडेजा 16 रन प्लस तीन विकेट और कुलदीप यादव ने चार विकेट निकालकर अपनी टीम को दिए थे। अब प्लेइंग इलेवन में दोस्तों आपको चेंजेस तो शायद ही कोई देखने मिले, ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि इंडिया की तरफ से कुछ एक्सपेरिमेंट होते हुए नजर आ जाए और वेस्ट इंडीज़ की तरफ से एल्जारी जोसेफ की वापसी हो जाए। एल्जारी जोसेफ आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं या तो जेडन सेलेस के स्थान पर या फिर डोमिनिक ड्रेक्स के स्थान पर, तो उनकी वापसी हो सकती है अगर वो अवेलेबल है तो। अब यहां से चलते हैं सीधे दोस्तों पावर प्ले और डेथ ओवर्स के गेंदबाजों पे। हार्दिक पांड्या, मुकेश कुमार, शार्दुल ठाकुर, इनकी पावर प्ले से शुरुआत होगी। डेथ ओवर में भी आपको यही तीन गेंदबाज गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे अगर वहां तक गेम जाता है तो। और वेस्टइंडीज की तरफ से जेडन, डोमिनिक ड्रेक्स और शेफर्ड है और यहाँ पे शेफर्ड, जेडन सेलेस और गुदाकेश मोटी आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए दिखते हैं। अब जो पहला नाम है इंडिया की तरफ से दोस्तों, वेन्यू रिकॉर्ड वही लास्ट मैच वाला है, तो इसको अभी के लिए हम थोड़ा सा अवॉइड करेंगे क्योंकि लास्ट मैच का परफॉर्मेंस है वो मैं आपको वैसे भी स्कोर कार्ड पे दिखा सकता हूं। यहाँ देखिएगा रोहित शर्मा का जो बैटिंग डाउन पिछले मैच में हमने देखा था, लगभग 12 साल बाद वो नंबर सात पर बैटिंग करने आए थे, लेकिन अगर बाई चांस इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो ये आपको ओपन करते हुए ही नजर आएंगे। और जहां तक मुझे उम्मीद है टीम इंडिया को जो एक्सपेरिमेंट करना था वो उन्होंने पिछले मैच में कर लिया है, अब वो यहाँ पे रोहित शर्मा को ही ओपन करने भेजेगी। तो रोहित शर्मा ओपन करेंगे। एवरेज स्कोर इनका वेस्टइंडीज के सामने 57 का है और पिछले अगर हम दो सालों की बात करें तो 40 के एवरेज को मेंटेन किया है, तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो रिकॉर्ड बढ़िया है। अब लेफ्ट आर्म मीडियम इन्हें परेशान करता है, तो यहां पर डोमिनिक ड्रेक्स को मौका मिला था पिछले मैच के अंदर, लेकिन जब ये बैटिंग करने आए थे तब उनको गेंदबाजी मिली नहीं और वैसे भी नई गेंद के साथ में ये समस्या है, पुरानी गेंद के साथ में नहीं है। और एल्जारी जोसेफ अगर खेलते हैं तो वो तीन बार इन्हें आउट कर चुके हैं, तो इस वजह से जो रोहित शर्मा है मेरे एज अ प्लेयर टीम में रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टनसी से थोड़ा सा मैं दूर ही उन्हें रखना चाहूंगा। फिर दोस्तों शुभमन गिल, सात रनों का स्कोर किया और अगर वेस्ट इंडीज़ के सामने रिकॉर्ड देखें तो लगभग सत्तर का एवरेज है और पिछले अगर हम दो सालों की बात करें तो छियासठ का एवरेज है। अब लास्ट मैच में एक बार फिर से सेकंड बैटिंग कर रहे थे और सेकंड बैटिंग करते हुए इनका एवरेज थोड़ा सा कम है, मतलब अगर कंपेयर करें पहली पारी से, वैसे 40 भी एवरेज कम होता नहीं है, लेकिन अगर हम फर्स्ट इनिंग से कंपेयर कर रहे हैं तो वहां पर कम है। तो आप देखेंगे पहले बैटिंग करते हैं तो खतरनाक है, तो पहले बैटिंग करते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है। इसके बाद नंबर तीन पर आपके सामने आते हैं विराट कोहली, जिन्होंने लास्ट मैच में बैटिंग की नहीं है। अब वैसे तो दोस्तों इनका नॉर्मली डाउन नंबर तीन ही है और वही बात है दोस्तों, अगर पहले बैटिंग करेंगे तो ये नंबर तीन ही खेलेंगे। इनका दोनों पारियों का रिकॉर्ड बढ़िया है, हालांकि 50 और जो शतक ज़्यादा किए हैं वो पहले बैटिंग में किए हैं और एवरेज भी पहले बैटिंग में ही बढ़िया है। तो अगर इन्हें हम कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हैं तो फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करें तो ज़्यादा बेटर ऑप्शन होगा। इसके बाद दोस्तों वेस्ट इंडीज़ के सामने इनका रिकॉर्ड बहुत ताबड़तोड़ है, छियासठ का एवरेज है। ऑर्थोडॉक्स के सामने एवरेज इनका चौदह का हो जाता है। तो गुदाकेश मोटी जो है, जिनके पास में एक और मौका बनता है कि वो यहाँ से विकेट निकालें। और इसके अलावा एल्जारी जोसेफ तीन बार आउट कर चुके हैं इन्हें। फिर आते हैं दोस्तों सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव वनडे में दोस्तों थोड़ा फंस रहा है। ऑर्थोडॉक्स के सामने कितनी समस्या है वो आपको यहां नजर आती है। देखिएगा, पांच बार ऑर्थोडॉक्स को विकेट दे चुके हैं अपनी 22 पारियों के अंदर और 21 का इनका एवरेज है। और पिछले मैच में भी ऑर्थोडॉक्स ने ही आउट किया था। तो यहाँ देखें तो राइट आर्म मीडियम छह बार आउट कर चुके हैं और लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर ने दो गेंदें डाली हैं और दोनों गेंदों में आउट किया था। वो कौन थे ये आपको पता है, मिचेल स्टार्क। अब यहाँ पे देखें तो 19 का स्कोर किया। जब तक फास्ट बॉलर गेंदबाजी कर रहे थे बढ़िया रन बनाए, लेकिन जैसे ही स्पिनर आए वहां फंस गए थे। तो स्पिनर के सामने दिक्कत हुई है इन्हें। गुदाकेश मोटी ने पिछले मैच में भी आउट किया था और काइले मेयर्स पहले एक बार आउट कर चुके हैं और जैडन सेलेस जो कि लेफ्ट आर्म गेंदबाजी सॉरी राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी करते हैं वो इन्हें परेशान कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर सूर्य कुमार यादव थोड़े से रिस्की है, तो ट्राई करेंगे सिर्फ जीएल के अंदर। हालांकि इनको बैटिंग का मौका दिया जाएगा एक बार फिर से। इसके बाद दोस्तों ईशान किशन ओपन करने आए थे, 50 का स्कोर किया है। वेस्ट इंडीज के सामने दो पारी में 80 रन है। अब दोस्तों कितने लोग सहमत हैं कि संजू सैमसन जो जिनका की ओरिजिनल बैटिंग डाउन नंबर पांच है उनको ना खिलाते हुए ईशान किशन को ओपन कराया गया, जबकि पता है कि ओपन नहीं करेंगे ये ये ओपन नहीं करेंगे, सब जानते हैं। वर्ल्ड कप के लिए रोहित शर्मा और शुभमन गिल ही ओपन करने वाले हैं, तो इनको ओपन क्यों कराया गया? आप अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अभी हम यहाँ पे रिकॉर्ड की चर्चा कर लेते हैं। वेस्ट इंडीज के सामने दो पारी में 80 कर चुके हैं और ओडीआई क्रिकेट में लगभग 40 का एवरेज है। दोनों पारियों में बढ़िया बैटिंग करते हैं, पिछले मैच में 50 भी किया है और हाल फिलहाल में कोई कमजोरी इनकी नहीं है।
फिर आते हैं इसके बाद नंबर छह पे, तो नंबर छह पे आपको मिलते हैं हार्दिक पांड्या, पांच रन प्लस एक विकेट निकाला। ये लगभग सात से आठ ओवर करेंगे पूरे, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अगर टीम इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो ये फिर आपके जीएल के लिए एक अच्छी ऑप्शन बन जाते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। तो आप इन्हें कैप्टन बाकायदा बना सकते हो अगर ये पहले बैटिंग कर रहे हैं तो। सेकंड बैटिंग में रिस्क लेने की आवश्यकता नहीं है। और ये तीन बार पचास कर चुके हैं, जिनमें से दो पचास पहले बैटिंग करते हुए है और दस पारी में तेरह विकेट पहले गेंदबाजी करते हुए निकाले हैं और चार विकेट सेकंड इनिंग की गेंदबाजी में है। राइट आर्म मीडियम थोड़ा परेशान करता है। रोमारियो शेफर्ड, एल्जारी जोसेफ अगर खेलते हैं तो, नहीं तो जेडन सेलेस आपको मिलते हैं। फिर है दोस्तों रविंद्र जडेजा। दोस्तों जिस तरह का विकेट हमने लास्ट मैच में देखा है तो आप इनसे कम से कम दो और मैक्सिमम चार विकेट तक एक्सपेक्ट करके चलिएगा। बिल्कुल बढ़िया, आराम से आपको कम से कम दो और मैक्सिमम चार विकेट इनसे देखने मिल जाएंगे। और रही बात बैटिंग की, तो बैटिंग आने के चांसेस भी बहुत अच्छे हैं और पिछले मैच में भी नॉट आउट थे। अब ये ध्यान रखिएगा कि दोस्तों कैप्टन इनको कर लेना है हमें स्मॉल लीग के अंदर, ना ही अब हम शुभमन गिल की तरफ जाएंगे, ना ही हम जाएंगे शर्मा जी की तरफ, ना ही कोहली की तरफ, क्योंकि हमें दिख रहा है कि इनकी बल्लेबाजी आ रही है, दिख रहा है कि गेंदबाजी में दस ओवर में आराम से दो से तीन विकेट मारेंगे, तो ये बढ़िया ऑप्शन है। तो अभी के लिए मेरे कैप्टन बन जाएंगे सीधा रविंद्र जडेजा। अब हम बात करते हैं कुलदीप यादव। लास्ट मैच में चार विकेट थे, ऑलमोस्ट चार नहीं तो दो विकेट तक इस मैच के अंदर मार सकते हैं। अब आप अगर विकेट की बात कर रहा हूँ दोस्तों, मैं बार बार वही विकेट पे रिपीट करूंगा, हम विकेट देखेंगे टॉस के टाइम पे कि कौन सा यूज हो रहा है। अगर वही पिछले मैच वाला है तो बाकायदा इनको वाइस कैप्टन करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर चेंज विकेट है तो हम यहाँ इनको वाइस कैप्टन ना करते हुए फिर किसी बल्लेबाज के साथ में जाना पसंद करेंगे। यहाँ पर देखिएगा छः का इकोनॉमी है और उनतालीस विकेट निकाले हैं वेस्टइंडीज के सामने, तीस विकेट है, पहले गेंदबाजी करते हुए बाईस है तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए सत्रह विकेट है। मुकेश कुमार एवरेज गेंदबाजी कर रहे हैं। और दोस्तों एक और चीज़ अब मुझे बार बार दिमाग में आ रही थी वो भुवनेश्वर कुमार को लेके कि अगर आपको मुकेश कुमार को ही खिलाना है तो फिर भुवनेश्वर कुमार ज़्यादा बुरे नहीं थे, उनको खिला सकते थे, उनको वर्ल्ड कप तक रखा जा सकता था। बाकी अब टीम मैनेजमेंट है, एक पारी एक विकेट है जो कि इन्होंने पिछले मैच में निकाला, डेब्यू किया था। फिर है दोस्तों शार्दुल ठाकुर, आठ पारी बारह विकेट इनके खाते में शामिल हैं और ओडीआई में छत्तीस पारी में इक्यावन विकेट इन्होंने निकाले हैं और ये बैटिंग कर लेते हैं। लास्ट मैच में इनको भी प्रमोशन मिला था और कुल मिलाकर इतना है कि अगर टीम पहले बैटिंग कर रही तो इनको भी रखने में कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, रखा जा सकता है। उमरान मलिक दोस्तों महंगे साबित हुए क्योंकि जिस तरह का ये विकेट है वहां पर इनकी गेंदबाजी मीडियम गेंदबाजी की तरह रहेगी तो इनको फायदा नहीं मिल पाने वाला है, तो इसलिए उमरान मलिक को अभी के लिए हम छोड़ के चलने वाले हैं। अब दोस्तों बात करते हैं हम यहाँ से सीधे वेस्ट इंडीज के बारे में।
तो वेस्ट इंडीज की तरफ से ये खिलाड़ी सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा शाई होप, और इसके बाद हिटमायर दूसरे इंपॉर्टेंट पिक हैं, और सबसे बड़ा डिफरेंशियल पिक अगर कोई प्लेयर बनता है तो वो है एलिक अथानजे, क्योंकि दोस्तों पिछले मैच में भी पॉजिटिव बैटिंग इनका नजर आया था, पॉजिटिव इनका एटीट्यूड था। तो कुल मिलाकर अथानजे जो है ये आपके लिए एक बड़े डिफरेंशियल पिक का काम करेंगे, क्योंकि लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए तो इसके बाद काफ़ी सारे लोग अभी भी इन्हें टीम में नहीं रखेंगे, लेकिन ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। और रही बात गेंदबाजी की, तो यानिक करैया ने निकाले हैं चार, गुदाकेश मोटी के खाते में दो विकेट ऐड हो चुके हैं। और अब हम यहाँ से बात करते हैं वेन्यू रिकॉर्ड की। तो दोस्तों ब्रैंडन किंग सत्रह का स्कोर है, इंडिया के सामने तेईस का एवरेज और पिछले दो सालों में तैंतीस का एवरेज। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो वनडे के हिसाब का परफॉर्मेंस नहीं देखने मिला है। छः पचास दो शतक किए जरूर है, हालांकि दोस्तों इंडिया के सामने सिर्फ एक पचास किया है सात पारी में, तो ये रिस्की चॉइस है, टीम में रखने का फायदा होना नहीं चाहिए। Left arm medium, right arm off break और लेग ब्रेक इन्हें परेशान करता है। हालांकि ये बड़ा प्लस पॉइंट है कि तीनों गेंदबाज अभी इंडिया में खेल नहीं रहे। फिर है दोस्तों नंबर दो काइले मेयर्स। काइले मेयर्स का टीम में रखने का नुकसान होगा नहीं, क्योंकि दोस्तों ये गेंदबाजी भी करते हैं। अगर मैच पूरा पचास ओवर का होता है तो लगभग चार से छः ओवर तक की गेंदबाजी ये करके दे जाएंगे। अगर उसमें एक आध एक विकेट निकलता है तो आपके बीस पॉइंट वहां सेव होते हैं और फिर इसके बाद ये थोड़े बहुत रन बना सकते हैं, ऐसी दिक्कत नहीं है इनके साथ में। तो कुल मिलाकर ये खिलाड़ी आपकी टीम में बैठ जाएगा फिट। दो शतक लगाए हैं पहले बैटिंग करते हुए, दो पचास है सेकंड बैटिंग करते हुए। ऑफ ब्रेक परेशान करता है, लेफ्ट आर्म मीडियम परेशान करता है। पिछले मैच में एक गलत शॉट खेलकर आउट हुए थे जिसका खामियाजा इन्हें भुगतना पड़ा। फिर है दोस्तों एलिक कैतांज है, ये लास्ट मैच में जिस तरीके से आउट हुए थे ना दोस्तों, वो था एक अच्छा कैच रविंद्र जडेजा का, बाकी और कुछ नहीं था। वो गेंद इतनी अच्छी नहीं थी कि उस पर विकेट मिले, बाकी विकेट मिला है। तो कुल मिलाकर दोस्तों इस खिलाड़ी को मैं एक बार फिर से अपनी टीम में लेकर रिस्क उठाऊंगा। अगर आप नहीं उठाना चाहते हो आपकी मर्जी है। इन्होंने दो मैच खेले हैं जिसमें एक पचास ये कर चुके हैं। इसके बाद नंबर तीन पर है, सॉरी नंबर चार पर है शाई होप, 43 का स्कोर किया था लास्ट मैच में। ये खिलाड़ी को आप आंख बंद करके टीम में रख सकते हो, क्योंकि दोस्तों ये इस टीम का सबसे बेहतर पिक है, सबसे बढ़िया खिलाड़ी है, जिसको आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। अगर आपको बल्लेबाज को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है तो उसमें सबसे अच्छी चॉइस मैं इसको कहूंगा शुभमन गिल, विराट कोहली और शर्मा जी से भी अच्छा, क्योंकि इनकी कंसिस्टेंसी लेवल बहुत बढ़िया है। आप देख सकते हैं कि दोनों पारियों में स्कोर है, दोनों पारियों में स्कोर है। इंडिया की तरफ से हमने क्या देखा था, अधिकतर खिलाड़ी पहली पारी में बढ़िया कर रहे हैं, इनका दोनों इनिंग्स में बढ़िया है। और हार्दिक पंड्या इन्हें दो बार हालांकि पहले आउट कर चुके हैं। फिर है दोस्तों रॉबमैन पोवेल, चार रनों का स्कोर किया। स्पिन तो इनके सामने दोस्तों डाल दी तो स्पिन के सामने फंस जाते हैं। हालांकि कमेंटेटर्स ये कह रहे थे, कल मैंने वीडियो में देखा था जब मैच चल रहा था, कि स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं, और मैं बता दूं कि स्पिन को बहुत गंदा खेलते हैं। देखिए लेग ब्रेक के सामने ग्यारह का एवरेज, ऑफ ब्रेक के सामने अठारह का एवरेज, ऑर्थोडॉक्स के सामने छह का एवरेज, तो तीनों स्पिनर यहाँ फंस गए। अब इसके अलावा आप देखोगे कुलदीप यादव जो कि चाइना मैन है, वो इन्हें तीन बार आउट कर चुके हैं। तो कुल मिलाकर ये स्पिन को बहुत गंदा खेलते हैं, अगर विकेट से थोड़ा भी टर्न हुआ ना तो ये जल्दी विकेट देकर जाएंगे।
इसके बाद दोस्तों नंबर छः पर है हेटमायर। हेटमायर लास्ट मैच में गलत शॉट खेलकर आउट हुए। दोनों पारियों में रिकॉर्ड बढ़िया है इकतालीस पच्चीस का, दोनों पारियों में एक एक शतक लगा चुके हैं। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग के सामने एवरेज इनका सत्रह का है। और कुलदीप यादव पहले भी दो बार आउट कर चुके हैं, पिछले मैच में जडेजा ने बोल्ड मारा था। फिर इसका दोस्तों रोमारियो शेफर्ड है, ये खिलाड़ी टी ट्वेंटी के लिए बहुत अच्छा प्लेयर है, लेकिन वनडे के लिए उतना बेहतर नहीं। बैटिंग एवरेज देखोगे तो पंद्रह का है और बाईस पारी में पंद्रह विकेट है, तो ऐसा भी नहीं कि बहुत विकेट टेकर गेंदबाज हो, तो इसको अभी मैं टीम में नहीं रख रहा हूँ। काफ़ी सारे लोगों ने टीम में रखा था पिछले मैच के अंदर। इसके बाद दोस्तों जैडन आठ पारी में पांच विकेट है, यानिक नौ पारी में दस विकेट है। विकेट से टर्न को देखकर आप इनको ट्राई कर सकते हो, अगर टर्न हो रहा है तो इनको रख सकते हैं। फिर दोस्तों डोमिनिक ड्रेक्स तीन पारी में दो विकेट इनके खाते में है, लेफ्ट आर्म मीडियम है। और गुदाकेश मोटी पांच पारी में दस विकेट है, जिसने हमने पिछले मैच में टीम में रखा भी था, बंदे ने हमें दो विकेट निकाल कर भी दिए थे एक छोटे से मैच के अंदर। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि सारी चीज़ें आपके सामने क्लियर है। अब वीडियो को जिन जिन लोगों ने लाइक नहीं किया वो पहले तो लाइक करो, मज़ा तभी आता है, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है। और आज तो दोस्तों पुनीत सुपरस्टार बना दिया आप लोगों ने मुझे, बाकी आगे से नहीं कहूँगा, नहीं तो आप नाली में भी लटवा दोगे मुझे। चलिए captain vice captain Shai Hope, Jadeja, Kuldeep Yadav, easy choices है। जीएल में जाओगे मोटी, अथानजे और शर्मा जी को रख सकते हैं। और यहाँ से देखें और शाई होप, शर्मा जी, कोहली, गिल, अथानजे, इसके बाद हार्दिक पांड्या, मेयर्स, कप्तान जडेजा, वाइस कैप्टन कुलदीप, शार्दुल और यहाँ पे गुदाकेश मोटी। दोस्तों ये कॉम्बिनेशन है। अब अगर मुझे कोई चेंज करना है, मतलब टॉस के अकॉर्डिंग, पिच के अकॉर्डिंग कोई भी चेंज होगा तो वो मैं आपको सीधा Telegram पे दे दूंगा। और अगर आप लोगों ने चार हज़ार लाइक्स को कंप्लीट कर दिया तो Telegram पर आपको कुछ जीएल की टीम्स भी प्रोवाइड कराई जाएंगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Telegram पे जाके ज्वाइन कर लेना। मिलता हूं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय, जय हिंद, जय भारत।